बच्चों, आज हम पढ़ेंगे होम्स ऑफ बर्ड्स के बारे में। मतलब बर्ड्स के होम, बर्ड्स के जो पक्षियों के घर होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। A nest is a home of a bird. Birds जो होते हैं उनका होम कौन सा होता है? नेस्ट। उनका जो नेस्ट जो होता है चिड़ियों का बसेरा जो, वो वहाँ पे वो है चिड़ियों का घर, उनका नेस्ट होता है home. Nest are a shelter for their eggs and young ones. Nests are a shelter मतलब नेट्स, नेट्स में बर्ड्स क्या करते हैं, वहाँ पे रहते हैं for their eggs and young ones. मतलब किस लिए वहाँ पर रहते हैं? वो एग्स के लिए। वो एग देते हैं ना, तो एग के लिए एंड उनके जो बच्चे होंगे उनके लिए वो नेस्ट में रहते हैं। Birds lay their egg in a nest. Birds जो होते हैं वो कहाँ पे नेस्ट, कहाँ पे एग देते हैं? वो अपने नेस्ट में ही एग देते हैं। The eggs hatch, hatch and the young ones come out. और वो एग्स जो बाद में कितना दिन के बाद वो टूट जाने के बाद क्या होता है, वहाँ से एक यंग वंस बाहर है, एक फिर से एक वैसे ही काइंड का एक यंग छोटा क्या एक बार निकलता है वहाँ से। कहाँ से? एग्स से। The parents birds feed, feed the baby bird and protects it from enemies and bad weather until they learn to look after themselves and learn to fly. The parents birds feed the baby bird. तो the parents bird जो होते हैं, उनके जो मम्मी पापा जो होते हैं वो बच्चे, बच्चे को खाना ला देते हैं बाहर से and protect it from enemies. और वो एनिमीज से, उनके दुश्मन से भी प्रोटेक्ट करते हैं, उनके दुश्मन से भी, अम, सुरक्षा करते हैं। किसको? उनके बेबी को। In bad weather until they learn to look after themselves and learn to fly. और वो वेदर को देखकर, अगर बैड वेदर हो है तो वेदर को देख के उन्हें फ्लाई करना सिखाते हैं। वेदर, वेदर के हिसाब से अगर वेदर ठीक नहीं है तो, क्लाइमेट अगर ठीक नहीं है तो वो बच्चे को वहाँ पर ही रखेंगे। कहाँ पर? नेस्ट में। और, और उनको, उनको प्रोटेक्ट करेंगे। और जब अच्छा सीजन आ जाएगा तो फिर से उन्हें फ्लाई करने के लिए सिखाते हैं।